नमस्कार दोस्तों, हर हर महादेव। कैसे हैं आप लोग? गुड मॉर्निंग सबको। चलिए तो मैं आप आ गया हूं फिर से साढ़े आठ बजे आपके लिए, है ना। और फिर आज हम लोग एक नए सिरे से एक नए प्रैक्टिस सेट को लेके आया हूं, है ना। अब देखिए, होता क्या है कि लोग बड़ा घबरा रहे हैं, चीजों को समझ में नहीं आ रहा है कि सर नोटिफिकेशन आ नहीं रहा, आप हर बार लाइव आ जा रहे हो रोज। और बहुत से ऐसे स्टूडेंट हैं हमारे जो कि बोल रहे हैं सर Group D में नहीं हुआ, सर एनटीपीसी में भी एग्जाम दिया था, बड़ा तगड़ा एग्जाम गया था, लेकिन सिलेक्शन नहीं हो पाया सर, अब क्या होगा? तो भैया अब डरना नहीं है, उन्हीं चीजों के लिए, उन्हीं खराब हालातों से तो लड़ना है हमें, है कि नहीं? तो भैया देखिए, बात दरअसल ये है कि अगर आप कुछ अच्छा चाह रहे हो, सबसे अच्छे जगह पे पहुंचना चाह रहे हो, बेहतरीन करना चाह रहे हो, तो आपको सबसे खराब हालातों से होकर गुजरना है ना, और उन्हीं से लड़ना है। बात समझ में आया? तो मैं आपका साथी बन के यहाँ पे आपके लिए रोज साढ़े आठ बजे सुबह प्रैक्टिस सेशन लेके आ गया हूं। अब आपको डिसाइड करना है कि आपको प्रैक्टिस करना है कि नहीं करना। बात समझ में आ रहा है? तो भैया सबसे बेहतरीन बनने के लिए आपको सबसे खराब हालातों से लड़ना पड़ेगा, तभी आप जाके वहां तक पहुंचोगे, है कि नहीं? तो ये जो अभी आपका खराब हालात चल रहा है, बोलोगे सर आज तो वैलेंटाइन डे है, लेकिन हमारे पास नौकरी ही नहीं है कि हमारे पास हम जाके अपनी गर्लफ्रेंड को कोई बढ़िया सा तोहफा दे सके। तो ये जो खराब हालात आप झेल रहे हो ना, इससे निकालने के लिए ही मैं यहाँ साढ़े आठ बजे रोज आपके लिए मेहनत कर रहा हूं, ठीक है। तो देखिए, आज हमारा जो नया शिफ्ट लेके मैं आया हूं वो है आपका 10 अगस्त 2018 का शिफ्ट 2। ये तो भैया हो गया कि 10 अगस्त 2018 का शिफ्ट 2 में जो क्वेश्चन पूछे गए थे रीजनिंग के, मैं उन सवालों को लेके आ गया हूं। लेकिन होता क्या कि बच्चे में मोटिवेशन की बड़ी कमी आ रही है, देख रहा हूं। हाँ, बच्चे मोटिवेट नहीं है, मतलब सर आज तो कम से कम छोड़ दीजिए, आज तो हमें वैलेंटाइन डे मनाने दो। अरे भैया वैलेंटाइन डे तब मनाना है जब अच्छे से आप सेट हो जाओ, नहीं तो फिर चीजें मजा नहीं आएगा जिंदगी में, है ना। तो देखिए भैया, कभी-कभी लोगों को लगने लगता है कि ये जो हम चल रहे हैं सर बड़ा डिमोटिवेटेड है, बच्चे मोटिवेटेड फील नहीं करते हैं। सर Group D में दिए, Group D में भी नहीं हुआ, एक तो 3-4 साल बाद वैकेंसी आ रही है लेकिन हो नहीं रहा है सर, अब क्या करूं है। तो भैया देखिए, अपने जो हमारा जो प्रिपरेशन है उसको मजबूत करना है। बात समझ में आया? जब तक आप युद्ध के मैदान में जाने वाले हो तो युद्ध के मैदान से पहले आपको अपने शस्त्रों को बड़ा धार करना रहता है ना। तो वो शस्त्रों को धार आप कैसे करोगे? यह प्रैक्टिस करके। बात समझ में आ रहा है? चलिए तो हम लोग सेशन को शुरू करते हैं। और इस सेशन को शुरू करने के बाद में सबसे पहला क्वेश्चन जो आपके लिए लेके आया हूं।
चलिए, ये है हमारा पहला क्वेश्चन और देखिए इस सवाल। मैं बहुत ज़्यादा समय आपको दूँगा नहीं, कुंदन महतो जी कह रहे हैं, चालू करेंगे। हाँ बिल्कुल, चलिए इसका जवाब दिए जल्दी से। गुड मॉर्निंग गुड मॉर्निंग सबको, गुड मॉर्निंग गुड मॉर्निंग, जल्दी से जवाब दीजिए। देखिए ये सवाल ए टू जेड जी, गुड मॉर्निंग गुड मॉर्निंग। देखिए कहा क्या रहा है, प्रॉब्लम फिगर दिया हुआ है। मैं थोड़ा जूम कर दूँ क्या इस क्वेश्चन को? देखिए चलिए जूम कर दे रहा हूं। चलिए अब जवाब दीजिए इस क्वेश्चन का। देखिए भैया कह रहा है कि समस्या चित्र नीचे, देखिए ऐसे क्वेश्चंस को हर बार हर रोज मैं करा रहा हूं, आपको दिखा रहा हूं कि ये जो सवाल है ना, इस तरह का सवाल आपको हमेशा आ रहा है। मतलब क्या बोलेगा कि एक फिगर दे देगा और बोलेगा कि चारों ऑप्शन में से आपका बताइए प्रॉब्लम फिगर है कहां, है कि नहीं। Good morning Ajay ji, good morning good morning. चलिए देखिए इस सवाल को कीजिए। अब आपको क्या करना है, ढूंढना है। यहाँ पे बहुत समय दे दिया मैंने, बच्चों का जवाब देना है जल्दी से। क्वेश्चन नंबर वन और उसके बाद वहां पे ऑप्शन आपको बताना है, ठीक है। निकुंज जी बोल रहे हैं सर ऑप्शन डी होगा, ऑप्शन डी बोल रहे हैं, वेरी गुड। तो आइए देखते हैं ये फिगर आपका कैसा है। ये फिगर कुछ इस प्रकार से जा रहा है। अब इसको आपको ढूंढना है, कहां पे आप ढूंढ रहे हो देखो जरा सा, ये दो तो ऐसे ही आप देख रहे हैं कि नहीं होने वाला ना, ये तो ऐसे छट जा रहा है। अब आप देखो यहाँ पे फिगर सीधा सा दिख जाएगा आपको, ये फिगर यहाँ पे आ रहा है, तो ये फिगर ए है। अब फिगर ए देख के ये मत सोचने लगना कि ऑप्शन ए भी मार दें। अब देखो ऑप्शन ए में बोल रहा है सी फिगर का सही है, लेकिन ऐसा नहीं है। ऑप्शन क्या हो जाएगा, डी। नेक्स्ट वन जल्दी से, without wasting any time. Abhay Kumar sir good morning good morning. Kanchan Mandal बोल रहे हैं ए होगा, ए नहीं है वो, ध्यान से देखना है, फिगर ए है, है ना, ऑप्शन कहां पे है उसका जवाब देना है आपको। चलिए जल्दी नेक्स्ट सवाल में देखिए। जसवंत चौधरी जी, मैं आपका क्वेरी ले लिया हूं, ठीक है, हमारी टीम आपकी क्वेरी देख रही है। चलिए नेक्स्ट सवाल को देखिए, इस सवाल को कीजिए, बहुत ही आसान सवाल है ये। देखिए जल्दी से ध्यान से देखिए क्या कह रहा है कि यदि a बराबर माइनस फोर्टीन प्लस फोर है और b बराबर फोर माइनस फोर्टीन है तो ए बी का मान क्या याद कीजिए। मतलब ये तो बहुत ही इजी सवाल है, जल्दी से जवाब दीजिए। जसवंत जी लगातार मैसेज किए जा रहे हैं, आपकी क्वेरी ले ली गई है जसवंत जी, आप बेफिक्र रहिए, अभी प्रैक्टिस सेशन में इस चीज का जवाब दीजिए, ठीक है ना। चलिए good morning Deepak ji, good morning. Kanchan Mandal ji बोल रहे हैं सर ऑप्शन सी होगा, अच्छा ऑप्शन ए होगा जिसका सी आंसर है। ओके ओके, वो तो पिछला वाला था, इसका जवाब देना है, वेरी गुड। चलिए बहुत समय हो गया इस सवाल में, जल्दी से हम लोग इस सवाल को करते हैं। देखिए ए का मान दिया हुआ है माइनस फोर्टीन प्लस फोर, नहीं जी मतलब क्या हो गया माइनस टेन, और बी का मान कितना दिया हुआ है फोर माइनस फोर्टीन, मतलब फिर से माइनस टेन। तो बोल रहा है ए बी कितना, ए बी कितना minus ten into minus ten, ये कितना हो जाएगा हंड्रेड, और ये ऑप्शन ए में है। Very good very good Ajay ji, very good very good very good.
नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन जल्दी आइए। ये देखिए बहुत ही सवाल, बहुत ही सही सवाल है। अब देखिए ये समय जो चल रहा है ये घड़ी क्या है, अब ये घड़ी का क्वेश्चन है और घड़ी और ये जो क्लैन, कैलेंडर और क्लॉक वाला क्वेश्चन जो बनता है ना, अक्सर बच्चे इसमें बड़ा परेशान करते हैं। तो मैं इसका आपको परफेक्ट सॉल्यूशन देने वाला हूं कॉन्सेप्ट के साथ, ठीक है। जल्दी से कीजिए और सेशन को शेयर कर देना है ताकि आपके दोस्तों को भी ये लाभ मिल सके। ये जो मेहनत मैं आपके लिए कर रहा हूं ये आपके दोस्तों तक पहुंच सके, ये आपकी जिम्मेवारी है। और अगर सेशन अच्छा लग रहा है आपको तो बिल्कुल लाइक करना है, उससे हमें मोटिवेशन मिलता है ताकि हम आपके लिए और जोश के साथ आके आपके प्रैक्टिस सेशन को सफल बनाएं। जल्दी आइए, इस क्वेश्चन को कीजिए, कम ऑन। बोलता है आठ बजे घड़ी की दोनों सुइयों के बीच बने कोण का मान बताना है। देखिए भैया, अब अगर आप घड़ी देखोगे, आंसर आ रहा है, आंसर आ रहा है बच्चों का, आंसर आ रहा है, आंसर आ रहा है, बोल रहे हैं सर बी होगा। हम्म, अजय जी ओके, जल्दी जल्दी कीजिए। कंचन मंडल जी बोल रहे हैं सर 120 डिग्री होगा, वेरी गुड। देखिए मैं इसमें थोड़ा सा कॉन्सेप्ट के साथ आपको चीजों को बता रहा हूं। अगर आप घड़ी देखोगे तो ये हमारा बारह यहाँ पे होता है, यहाँ पे हमारा छह होता है, नहीं यहाँ पे आपके नौ हो गया, यहाँ पे तीन हो गया, ये आपका एक हो गया, ये दो हो गया, ये आपका चार हो गया, ये आपका पांच हो गया। मैं ये बाहर लिख दिया, चलिए ठीक है, आप समझ जाना इसको। ये सात हो गया, ये आठ हो गया, ये आपका दस हो गया और ये आपका ग्यारह हो गया, और ये हमारा सुइया है, सुइया का केंद्र बिंदु है। अब आप देखो यहाँ पे बोल रहा है आठ बज रहा है, आठ बज रहा है तो घंटे की सुई आपकी इधर होगी और मिनट की सुई इधर होगी, नहीं? ध्यान से समझना, जब आप इसके सर्कल्स को सेक्टर्स के रूप में बांटोगे, मतलब मैं क्या कहना चाह रहा हूं आप ध्यान से समझो। मैं बोल रहा हूं कि अगर आप इसको ऐसे बांट दो तो इसको सबको मिला दो, सेंटर से सबको मिला दो। जैसे ही आप इसको सेंटर से मिलाओगे, जैसे ही आप इसको सेंटर से मिलाओगे तो कितने भाग में बट रहा है, one two three four five six seven eight nine ten eleven twelve, और ये पूरा का पूरा कोण कितना बनता है, तीन सौ साठ। मतलब कि आपको करना क्या है, आपको करना यह है महोदय कि तीन सौ साठ डिग्री को तीन सौ साठ डिग्री को आपको बारह बराबर भागों में बांट देना है, तो ये कितना हो जाएगा, तीस डिग्री। मतलब एक एक कोण जो ये बन रहा है ये कितने का बन रहा है, ये तीस तीस डिग्री का है, है ना। अब आपको एंगल कौन सा पूछा है, जरा ध्यान से देखिए। जब आठ बज रहा है तो आपको एंगल ये वाला पूछा है, और इसमें कितने को ऐसे आ रहे हैं, एक दो तीन और चार, मतलब कि आपका एंगलवा कितना हो जाएगा, तीस गुने चार, एक सौ बीस डिग्री, जो कि ऑप्शन बी में है। Very good very good very good very good, समझ में आ रहा है? Sixty into eight by two, okay, आप वैसे भी कर सकते हो, दो सौ चालीस आ जाएगा, वो आपका इधर से आ जाएगा दो सौ चालीस, लेकिन आप देखो यहाँ पे आपको जवाब एक सौ बीस देना है। बात समझ में आ रहा है? कोशिश करना है कि जो सबसे छोटा वाला एंगल है ना उसको जवाब में दें, ठीक है। चलिए ये तो मेथड वन हो गया, मेथड टू आपका फॉर्मूला से भी बनता है। याद आ रहा है, मैंने जब आप देखोगे ना, मैंने जो सेकंड या थर्ड क्लास में कराया था, वहां भी मैंने एक घड़ी का क्वेश्चन कराया था जहां पे कि आपको फॉर्मूला से कराया था, तो आप इसको फॉर्मूला से भी कर सकते हो। चलिए नेक्स्ट सवाल में आइए, नेक्स्ट सवाल में आते हैं। देखिए नेक्स्ट सवाल, नेक्स्ट सवाल में आने से पहले आप ध्यान से देखो इस चीज को कि कुछ बच्चों का रहता है कि सर ये ऐप हम कहाँ से करें, आप जो ऐप में बोलते हो कि क्लासेस चल रही है हमारी, तो ऐप में जो हमारी क्लासेस चल रही है ना, वहां पे मैं अभी नेक्स्ट कैलेंडर और क्लॉक ही स्टार्ट करवाने वाला हूं। तो अभी चीजें आपको होता क्या है कि सर हमारी क्लासेस आप बोलते हो कि आके ऐप में देखो, तो ऐप में होता क्या है, आप ऐप में जाओ, कहाँ पे आपको करना है, MG Umang Study app को डाउनलोड करना है। आप देखो इसका लोगो देख लो ध्यान से, ठीक है। आपको ओपन करना है, आप जैसे ही ओपन करोगे ना तो आपको मिलेगा हमारा कोर्स, जहां पे कि मैं basic to high level reasoning बिल्कुल करवा रहा हूं आप, है ना। बिल्कुल फाउंडेशन कोर्स है जहां पे कि एकदम मैं स्पून फीडिंग कर रहा हूं बच्चों को, ताकि जब बच्चों को जैसे एकदम चम्मच से खिलाया जाता है वैसे ही रीजनिंग का एकदम पार्ट टू पार्ट करना है, चीजों को करवा रहा हूं मैं यहाँ पे, ठीक है। और अभी हमें बहुत ज्यादा दिन हुआ नहीं है क्लास को लिए हुए, तो जब आप ज्वाइन करोगे तो लाइव बैचेस में बिल्कुल सुबह सात बजे ले रहा हूं, आपको वहां पे आके ज्वाइन करना है, ठीक है। अब देखिए अगर किसी को लगता है कि हमें सारी चीजों, सारे सब्जेक्ट्स को एक साथ लेके चला जाए, तो आप सारे सब्जेक्ट्स को लेके भी चल सकते हो। आप जब यहाँ पे ज्वाइन करोगे इस सफलता बैच में, तो वहां पे आपको सारे के सारे बैचेस मिल जाएंगे, ठीक है। ये तो हो गया हमारी चीजों की, जब आप हमारे स्पेशल अटेंशन के साथ चीजों को पढ़ना चाहते हो, ठीक है। आइए नियरेस्ट लेते हैं सर, ओके। चलिए अब आइए क्वेश्चन नंबर फोर में, नेक्स्ट क्वेश्चन को करते हैं। जरा ध्यान से देखिए इस क्वेश्चन नंबर फोर को, क्वेश्चन नंबर फोर को ध्यान से देखिए। आपको बोल क्या रहा है, चार फिगर दिया हुआ है। पहले यहाँ पे देखिए चार फिगर का जगह पे दिया हुआ है। आपको करना क्या है कि इस फिगर का जिस तरह से यहाँ पे संबंध है वैसे ही इस फिगर का यहाँ पे क्या संबंध है, इस चीज को आपको बताना है। जल्दी से कम ऑन, जल्दी से जवाब दीजिए इस सवाल का। क्वेश्चन नंबर फोर का, क्वेश्चन नंबर फोर का आंसर दीजिए। कुंदन महतो जी बोल रहे हैं सर ऑप्शन ए होगा, ओके ऑप्शन ए बोल रहे हैं, ऑप्शन ए बोल रहे हैं। ऑप्शन ए में जाओगे तो फिर दिक्कत हो जाएगा जी, आप कैसे बोल रहे हो, आप फिगर का जवाब दे रहे हो, इसका मतलब फिर से आप गड़बड़ी कर रहे हो। आइए देखिए जल्दी से इसका जवाब देना है। जब आप इस क्वेश्चन नंबर फोर में देखोगे, यहां पे देखिए हो क्या रहा है, अगर मैं यहां पे एक मिरर लगा दूं, अगर आप मैं यहाँ पे एक मिरर लगा दूं, इस मिरर का जवाब देखोगे ना, इसका ये जो बन रहा है इस फिगर से ये फिगर कैसे बन रहा है, ये सिर्फ और सिर्फ क्या कर रहा है, इसका प्रतिबिंब है, दर्पण का प्रतिबिंब है। आप देखो यहाँ पे जैसे ही आप यहाँ पे लगाओगे इसका प्रतिबिंब ये बनेगा। तो वैसे ही अगर मैं इस मिरर को यहाँ पे लगा दूं तो इसका प्रतिबिंब क्या होगा, आपका ये जो फिगर है, ये जो शेडेड पोर्शन है वो इस जगह पे आ जाएगा। और ऐसे में सिर्फ दो ही ऑप्शन आ रहे हैं, आपका ऑप्शन ए आ रहा है और ऑप्शन फिगर ए और फिगर सी आपका बिल्कुल सेम आ रहा है, नहीं तो इसमें आपके दोनों हो जाएंगे। इसका मतलब यहाँ पे जो फिगर दिया हुआ है ना, फिगर में थोड़ी सी गड़बड़ी की हुई है, ठीक है ना।
तो ए और सी यहाँ पे दोनों हो जाएगा, इसलिए आप इस क्वेश्चन का ऑप्शंस को आप मत जाओ, आप फिगर से समझो कि फिगर से यहाँ पे क्या होने जा रहा है, ठीक है। जब आप इसका प्रतिबिंब लोगे तो ये ए और सी दोनों फिगर आ जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए इस सवाल को, इसका जवाब दीजिए क्वेश्चन नंबर फाइव का। क्वेश्चन नंबर फाइव जब आप देखोगे, जरा ध्यान दीजिए क्वेश्चन नंबर फाइव में देखिए आपको क्या दिया हुआ है, कोई एक संख्या दी हुई है, बहुत बड़ी संख्या दी हुई है, जहाँ पे कि फोर और टू के स्थानीय मान का अंतर बताना है आपको। जल्दी से कीजिए इस सवाल को, कम ऑन। क्वेश्चन नंबर फाइव जल्दी से जवाब देना है बच्चों का, बच्चों का जवाब आना चाहिए, come on. Question number five का आंसर सी बोल रहे हैं लोग, देखिए गड़बड़ा रहे हो आप लोग। हम्म? आप देखो जरा सा इस सवाल में अगर आप चार का वहाँ पे स्थानीय मान देखोगे ना तो वो चालीस हजार हो जाएगा, है ना, और दो का स्थानीय मान आप देखोगे तो वो माइनस टू के करना है, अब दोनों का अंतर कर दो तो आपका आ जाएगा thirty nine thousand nine hundred ninety eight. ये तो बहुत ही सिंपल सवाल था, इसका जवाब आपको बहुत ही अच्छे से देना था, ये ऑप्शन डी हो जाएगा। नेक्स्ट सवाल, प्रैक्टिस सेशन है ये, बिल्कुल आपको जवाब देना है। अगर आप नहीं पा रहे हो, दिक्कत हो रही है आपको, मैं उस क्वेश्चन का सॉल्यूशन वहाँ पे दे रहा हूँ, लेकिन सबसे पहले जवाब आपको देना है। और ये सेशन हमारा बहुत ही कम समय का होगा, मैं आपको यहाँ पे बिल्कुल समय नहीं लेने वाला आपका, बिल्कुल कम समय में आइए, प्रैक्टिस कीजिए और आराम से जाइए, कोई दिक्कत वाली बात यहाँ पे नहीं होनी चाहिए। जल्दी से आइए क्वेश्चन नंबर सिक्स कीजिए। देखिए इसका आपको बोल रहा है इस फिगर का प्रतिबिंब आपका क्या होगा, है ना, प्रतिबिंब आपको निकालना है। तो आप प्रतिबिंब, ये आप देख रहे हो कि हर सेट में जिस दिन मैं लेके आ रहा हूँ हर दिन आपको ये क्वेश्चन मिल जा रहा है प्रतिबिंब निकालने वाला, ठीक है ना। आइए देखिए इस चीज को, रेलवे का बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक आ जाता है रीजनिंग में, प्रतिबिंब निकालना। और प्रतिबिंब निकालने वाले में बड़ा दिक्कत है। अभी जो हमारा नेक्स्ट टू नेक्स्ट जो चैप्टर मैं शुरू करने वाला हूं ना, वो वही चित्र संबंधित सवाल है, जहां पे कि जल प्रतिबिंब रहता है, उसके बाद आपका दर्पण रख दिया उसका प्रतिबिंब कैसा होगा। मैं वहां पे एक एक अल्फाबेट का आपको प्रतिबिंब सिखाऊंगा कि हर एक अल्फाबेट का प्रतिबिंब किस प्रकार बनता है। ये स्पेशल अटेंशन वाली बैचेस है, जहां पे कि मैं आपको स्पेशल अटेंशन के साथ एक एक बच्चे पे ध्यान दे के जो भी लाइव आ रहे हैं हर एक का डाउट एकदम क्लियर करते हुए आगे बढ़ रहा हूं। चलिए इस सवाल का जवाब देना है जल्दी से, देखिए ध्यान से इस सवाल को देखिए। अगर आप इस सवाल को देखोगे तो सर ये तो दर्पण है ना है, तो यहाँ पे जब आप ये फिगर देखोगे तो जैसे ही ये आपका प्रतिबिंब बनेगा तो ये जहाँ पे गोल यहाँ पे सर्कल पहला बना हुआ है, ये सर्कल कहाँ होगा, सबसे पहले ही बनेगा, नहीं? और ये कैसा बनने वाला है, ये ऐसा कुछ बनने वाला है। तो आप सबसे पहले जैसे ही देखोगे तो आपको ये कहाँ पे मिल रहा है, ये फिगर सी में मिल रहा है कि नहीं? और फिगर सी कहाँ पे है, आपका ऑप्शन सी में। वेरी गुड।
हो गया? किसी को कोई डाउट हो रहा है? नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन में आइए, इस सवाल का जवाब दीजिए। देखिए इस सवाल को। शांति राम जी बोल रहे हैं ऑप्शन डी होगा। कौन सा ऑप्शन डी बोल रहे हैं? Good morning Shantiram, good morning. चलिए क्वेश्चन नंबर सेवन में आइए। देखिए उस विकल्प का चयन करें जो निम्न चित्र की खाली जगहों में सही प्रकार से फिट होता है। जल्दी से जवाब दीजिए। आ, आपको फिगर दिख रहा होगा मेरे ख्याल से, है ना? दीपक चौहान जी बोल रहे हैं सर ऑप्शन सी होगा। क्वेश्चन नंबर सेवन का जवाब देना है आपको। आप किस पे चले गए? आप पिछले वाले में चले गए क्या? सेशन को शेयर कर दीजिए ताकि आपके फ्रेंड्स लोग भी आके यहाँ पे हमारे साथ प्रैक्टिस सेशन में ज्वाइन कर सकें। अब आप देखो क्वेश्चन नंबर सेवन में जब आप देखोगे ना, इस फिगर को ध्यान से देखो, इस फिगर में ध्यान से देखोगे तो ये जो सर्किल बन रहा है, ये जो सर्किल बन रहा है इसमें कहीं भी किसी तरह का कट नहीं है अंदर में। तो आप यहाँ पे पहले देखो कि, कि कौन सा ऐसा सर्किल बनने जा रहा है। अगर ये बनेगा सर्किल तो कुछ ऐसा बनेगा जिसमें कि कट बिल्कुल बीच में नहीं होना चाहिए। तो ऐसा सिर्फ कौन सा फिगर है, एक ये है और एक कौन सा है, सी है, है कि नहीं? और ये पूरा का पूरा लंबा जाना चाहिए, तो सी भी नहीं हो रहा, सी भी नहीं हो रहा, डी भी नहीं हो रहा, तो सिर्फ ऑप्शन ए सही है। ठीक है, वेरी गुड। नेक्स्ट आइए क्वेश्चन नंबर एट, जल्दी से करना है। क्वेश्चन नंबर एट ध्यान से देखिए इसको। वर्ग रेखा से वैसे ही संबंधित है जैसे घन डैश से संबंधित है। जल्दी से कीजिए। देखिए रेखा से क्या बनता है, रेखाओं का यूज करके आप वर्ग बना सकते हो, वैसे ही घन का यूज करके आप क्या बना सकते हो, घन का यूज करके हम लोग एक थ्री फिगर बना सकते हैं। और इसमें से थ्री फिगर कौन सा बना हुआ है, अच्छा घन, घन किससे मिलके बनेगा, वर्ग बनेगा रेखाओं से, तो वैसे ही घन आपका किससे बनेगा, सीधी सी बात है ये वर्गों से मिलकर बनेगा। वेरी गुड। नेक्स्ट सवाल देखिए इस सवाल को, question number nine, question number nine देखिए ये आपका सिलॉक्स का सवाल आ जाता है और सिलॉक्स के सवाल में अक्सर बच्चे जो है ना बड़ा डरते हैं, बड़ा कंफ्यूज होते हैं कि सर इसमें करना कैसे है। तो आइए मैं इस सवाल को आपके लिए सॉल्व करता हूं। पहले मैं ऑप्शन देख लूं। बच्चे बोल रहे हैं सर बी होगा, किसका जवाब दे रहे हो? दीपक चौहान जी एट का बोल रहे हैं। ओके क्वेश्चन नंबर नाइन में आ गए हम लोग, क्वेश्चन नंबर नाइन का जवाब दीजिए, कम ऑन। कुंदन महतो जी बोल रहे हैं बी होगा, अजय जी बोल रहे हैं सर बी होगा। चलिए ऐसे सवालों पे जब भी आपका सिलॉक्स का ऐसा कोई स्टेटमेंट और रीजनिंग का सवाल आ जाए ना, स्टेटमेंट कंक्लूजन स्टेटमेंट रीजनिंग का सवाल आ जाए, तो आपको सबसे पहले वहां पे करना क्या है, आपको उसका हिंदी भी पढ़ना है और अंग्रेजी भी पढ़ना है। देखिए कुछ फरिश्ते क्या बोल रहे हैं, वक्तव्य क्या दिया है, कुछ फरिश्ते देवता हैं और सभी देव जीव जो है देवता हैं। जब आप इसका अंग्रेजी में पढ़ोगे, बोला है some angels are gods and all living beings are gods. यहाँ पे जब ऐसे स्टेटमेंट वाले सवाल रहेंगे। मैं आपको बस यही हिदायत दूंगा और बोलूंगा कि जब भी आप ऐसे स्टेटमेंट वाले क्वेश्चंस को करो तो एक बार आप अंग्रेजी उसका जरूर पढ़ लिया करो। और देखो इसका मैं अगर फिगर बनाऊं ध्यान, ध्यान से तो बोल रहा है कि सम एंजल्स आर गॉड्स, नहीं ये आपके एंजल हो गए, सम एंजल्स आर गॉड्स। और दूसरा बोल रहा है all living beings are gods, सारे के सारे लिविंग बीइंग क्या हैं, गॉड हैं। अब आप इस फिगर को देख के जरा सा जवाब दीजिए और बताइए कितने लोगों का जवाब सही आ रहा है। कंक्लूजन क्या बोल रहा है, एंजल मतलब क्या बोल रहा है, फरिश्ता, और गॉड मतलब क्या, भगवान। अब ध्यान से देखिए इस चीज को, अगर आप ध्यान से देखोगे तो यहां पे जब आप चीजों को पढ़ोगे ना, बोल रहा है कि कुछ फरिश्ते जीव हैं, या some angels are living beings, some angels are living being, ऐसा तो नहीं बोल रहा है some angels are living beings, है ना। उसके बाद सब लिविंग बींग्स आर एंजल्स। अब देखिए ध्यान से, ध्यान से पढ़िए इस चीज को एक बार, जवाब दीजिए, मैं वेट कर रहा हूं आप लोगों के जवाब का। चलिए इसमें आंसर जो है आपका कुछ मिस्टेक किया गया है लग रहा है। मैं इस क्वेश्चन में आप आता हूं नेक्स्ट पे, ठीक है। उसके बाद आप इस सवाल को पहले कीजिए, उसके बाद मैं ऑप्शन, अ, क्वेश्चन नंबर 9 पे आता हूं। क्वेश्चन नंबर 10 कीजिए। क्वेश्चन नंबर 10 में आपको बोला है कि उस विकल्प का चयन करें जो दी गई आकृति में त्रिभुजों की संख्या दर्शाता है। इसमें बताना है आपको काउंट करके, जल्दी से जवाब दीजिए इस क्वेश्चन का। क्वेश्चन नंबर 10, बच्चों का जवाब आ रहा है? क्वेश्चन नंबर 10 का जवाब आना चाहिए। चलिए जब इसका आप काउंट करोगे तो ये आता है आपका ए ऑप्शन। नेक्स्ट सवाल क्वेश्चन नंबर 11। अब देखिए ये जो सवाल है आपका ब्लड रिलेशन से संबंधित है, और ऐसे सवालों को करने के लिए ना जब आपका नाम दे देता है तो आप थोड़ा रिलेट कर पाते हो, लेकिन जब आपका ए बी सी डी या अल्फाबेट्स दे दे तो आप बड़ा कंफ्यूज हो जाते हो चीजों को कि करना कैसे है। आप ध्यान से देखो यहाँ पे करते कैसे हैं। बच्चे जवाब दीजिए जल्दी क्वेश्चन नंबर 11 का।
चलिए मैं सॉल्व करता हूं आपके लिए। देखिए बोल रहा है कि यदि भी जो है यू का भाई है, भी जो है वो यू का भाई है, ठीक है। मैं क्या करने वाला हूं ना, जब भी आपका कोई रिश्ता बने, अगर सिबलिंग्स है, मतलब कि अगर भाई बहन है तो मैं एक सिंगल लाइन लेके बताऊंगा, और अगर कपल है तो मैं डबल लाइन देके बताऊंगा, ठीक है। अगर कोई पुरुष है तो मैं प्लस साइन दूंगा, और अगर कोई महिला है तो मैं उसमें नेगेटिव साइन दूंगा। तो आप ध्यान से देखिए, यदि भी जो है यू का भाई है, मतलब भी में प्लस साइन आ गया, और उसके बाद बोल रहा है कि यू जो है वो डब्ल्यू की बहन है, यू जो है वो बहन है, मतलब कि ये स्त्री है, और डब्ल्यू की बहन है, मतलब कि तीनों आपस में क्या है, भाई बहन है, और डब्ल्यू के बारे में हमें कुछ नहीं पता। और वो क्या बोल रहा है, और एक्स जो है वो यू का पति है, एक्स जो है वो यू का पति है, नहीं तो अब मैं यहाँ पे देखिए डबल लाइन का यूज किया हूं ताकि आपको यह समझ में आए कि यू और एक्स जो है वो कपल है। तो बोल रहा है कि यू का भी से क्या संबंध है, तो यू और भी आपस में क्या हो गए, यू और भी जो है, यू जो है वो भी की बहन है, है कि नहीं, बात समझ में आ रहा है? तो ये ऑप्शन बी हो जाएगा। वेरी गुड। क्वेश्चन नंबर 10 एक्सप्लेन कर दी, मैं आ रहा हूं क्वेश्चन नंबर 10 में, डोंट वरी, ठीक है। देखिए इस क्वेश्चन को, क्वेश्चन नंबर 12 देखिए इसको, क्वेश्चन नंबर 12 देखिए, ये भी सिलॉक से रिलेटेड सवाल है। वो जो पिछले का पिछला क्वेश्चन था क्वेश्चन नंबर 10, उसमें कुछ त्रुटियां थी, मैं उस पर आ रहा हूं, आपको बता रहा हूं उसमें क्या त्रुटियां हैं। क्वेश्चन नंबर 12 कीजिए। बोले धोनी एक अच्छा बल्लेबाज है और बल्लेबाज होशियार होते हैं। स्टेटमेंट है और कंक्लूजन है, तो आपको करना क्या है, स्टेटमेंट को एक बार फिर से अंग्रेजी में पढ़ना है कि Dhoni is a good batsman और बैट्समैन आर स्मार्ट। अब यहाँ पे आपको इसको सिलॉक से रिलेट करते हुए चीजों को मैं बताऊंगा कि सिलॉक से रिलेट करके आपको इसको सवाल को कैसे बनाना है। चलिए आइए मैं इस सवाल को करता हूं। बच्चे जवाब दे रहे हैं, डी बोल रहे हैं, कुछ बच्चे ए बोल रहे हैं, बड़ा कंफ्यूजन हो रहा है बच्चों में। आइए देखिए इस सवाल को क्या बोल रहा है, इसका अंग्रेजी में पढ़िए एक बार। Dhoni is a good batsman, है कि नहीं? तो अब जब आप देखोगे ना, तो मान लीजिए ये धोनी है, है ना, ये धोनी हो गया और ये आपका बैट्समैन हो गया। ध्यान से देखिए, ठीक है, सारे बैट्समैन तो धोनी नहीं हो सकते, कुछ बैट्समैन ही हुए, नहीं। Dhoni is a good batsman, नहीं ये गुड बोल देता हूं कि सारे गुड बैट्समैन तो धोनी बन नहीं सकते, नहीं। उसके बाद क्या है, बैट्समैन आर स्मार्ट, धोनी होशियार है। या यहां पे देखिए बल्लेबाज होशियार होते हैं, मतलब कि अगर आप देखोगे बैट्समैन आर स्मार्ट बोल रहा है, नहीं स्टेटमेंट क्या बोल रहा है कि बैट्समैन जो है वो स्मार्ट है, तो भैया बैट्समैन को मैं स्मार्ट कर देता हूं, ठीक है, आप इसको यहां पे स्मार्ट से कर दो, ठीक है। जितने भी गुड बैट्समैन है सारे के सारे क्या हो गए, अगर स्मार्ट हो गए। तो आप कंक्लूजन में पढ़िए क्या बोल रहा है कि सभी होशियार लोग बल्लेबाज हैं, सभी होशियार लोग बल्लेबाज हैं, ऐसा नहीं हो रहा हो सकता। क्यों? क्योंकि आप देखो मैं जो गुड बैट्समैन के लिए लिया हूं ये गुड बैट्समैन इतने ही चीज हैं और स्मार्ट वाले जो हैं वो थोड़े बड़े हैं। जरूरी नहीं है, अगर आप इसको लाइन से भी देखो, स्टेटमेंट से भी पढ़ने का कोशिश करो और समझने का कोशिश करो, तो जरूरी नहीं है कि सारे के सारे स्मार्ट लोग बैट्समैन भी हैं, कुछ और भी हो सकते हैं कि नहीं। तो ये जो ऑप्शन है ये सारा पहला ऑप्शन क्या हो गया, गलत हो गया। और धोनी होशियार है तो हाँ धोनी होशियार हो सकता है, क्यों? क्योंकि आप देखो ये स्मार्ट और धोनी दोनों के बीच में एक कॉमन चीज आ रहा है, बात समझ में आ रहा है। तो सिर्फ क्या हो जाएगा, कंक्लूजन दो फॉलो हो रहा है, और ये कहां पे है, ऑप्शन ए में है। बात समझ में आ रहा है, ठीक है, आगे बढ़े हम लोग, नेक्स्ट में आइए, क्वेश्चन नंबर तेरह। आज का जब आप शिफ्ट देखोगे ना, आज के शिफ्ट में क्वेश्चन देखो कितने अच्छे लेवल के आए हुए हैं आपके। क्वेश्चन नंबर तेरह में देखो, क्वेश्चन नंबर तेरह क्या कह रहा है कि ऊपर दिए गए अनुक्रम में, देखिए आज जो हमने ऐप में क्वेश्चन क्लास लिया है तो ऐप में हम लोग आज ऐसे ही सवालों को कर रहे थे। ऐप में हम लोग का क्लास आज बिल्कुल इसी बेस्ड पे चला है। अब आप देखो ध्यान से क्या बोल रहा है, इस चीज को मैं थोड़ा जूम कर देता हूं ताकि आप इस सवाल को अच्छे से देख पाओ। चलिए इसको कीजिए, देखिए इस चीज को, तेरह का बी होगा, प्रभात यादव जी बोल रहे हैं तेरह का बी होगा। चलिए जवाब देना है, बच्चे लोग जवाब नहीं दे रहे हैं आप लोग, जल्दी से जवाब दीजिए। क्वेश्चन बोल रहा है कि ऊपर दिए अनुक्रम में बाएं छोर से बारहवें कैरेक्टर के दाईं ओर, तो आप सबसे पहले इसका नामकरण कर दो, एक दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह सत्रह अठारह उन्नीस बीस, है कि नहीं?
बोल रहा है, क्या बोल रहा है सवाल? बोल रहा है कि बाएँ छोर से बारहवें कैरेक्टर के दाईं ओर, है कि नहीं? तो बारहवां कैरेक्टर आपका कहाँ पे आ रहा है? क्यू पे आ रहा है। देखो बारहवां क्यू पे आ रहा है और उसके बाद तीसरे स्थान पर क्या होगा? तो उसके बाद एक दो तीन, तीसरे स्थान पे कौन सा आ रहा है? बी आ रहा है। और ये बी कहाँ है? ऑप्शन बी में है। ठीक है, बहुत ज्यादा इसमें दिक्कत वाली बात नहीं होनी चाहिए। नेक्स्ट सवाल में देखिए, इसको कीजिए, ये भी सिलॉक्स से रिलेटेड है। जल्दी आइए, इस सवाल का जवाब दीजिए। क्वेश्चन नंबर चौदह, क्वेश्चन नंबर चौदह देखिए, बच्चों का जवाब नहीं आ रहा, क्या हो गया? सिलॉक्स में दिक्कत आ रहा है। चलिए सिलॉक्स को मैं फिर से यहाँ पे बना रहा हूं आपके लिए, देखिए ध्यान से। सभी बाज क्या है? चील है। ठीक है, सभी बाज चील है, तो मैं इधर बाज बना दे रहा हूं और इधर सभी बाज चील है। क्या बोल रहे हैं स्टेटमेंट? सम ईगल्स। आप देखो, आप जब हिंदी में पढ़ोगे और अंग्रेजी में पढ़ोगे तो क्या आ रहा है? अंतर आ रहा है। सभी बाज चील है और यहाँ बोल रहे हैं सम ईगल्स आर काइट्स। तो यहाँ पे इसलिए मैं बोल रहा हूँ कि क्वेश्चन में कुछ मिसिंग चल रहा है, इसलिए मैं जो ये क्वेश्चन का सॉल्यूशन बनवा रहा हूँ ना, ये क्वेश्चन का सॉल्यूशन मैं अंग्रेजी को सही मान के कर रहा हूँ। अब आप देखो, some eagles are kites, some eagles are kites, तो कुछ ईगल और काइट जो है आपस में मैंने कॉमन कर दिया। अब बोल रहा है कि ऑल काइट्स आर बर्ड्स, सारे के सारे काइट्स जो हैं वो क्या हैं? पक्षी हैं या बर्ड हैं। ठीक है, अब बोल रहा है कि some birds are eagle, conclusion यहाँ पे आप देखना है। कंक्लूजन बोल रहा है कि सम बर्ड्स आर ईगल्स, तो हाँ भैया सम बर्ड्स जो है ईगल्स हो सकते हैं और सम ईगल्स आर बर्ड्स, तो सम ईगल्स जो है वो भी बर्ड्स हो सकते हैं। तो दोनों के दोनों आपके क्या हो जाएँगे? सही हो जाएँगे। तो ना तो इसका सिर्फ निष्कर्ष दो, इसका आंसर क्या है बच्चे जवाब दीजिए इसका, इसका जवाब क्या आ रहा है? दोनों अनुसरण कर रहे हैं ना, तो निष्कर्ष एक तथा निष्कर्ष दो दोनों अनुसरण करते हैं, both one and two follows. Next सवाल, इसका जवाब दीजिए, क्वेश्चन नंबर पंद्रह। देखिए इस सवाल का जवाब क्या बोल रहे हैं, क्वेश्चन नंबर पंद्रह। क्वेश्चन नंबर पंद्रह को अगर आप ध्यान से देखोगे तो बोल रहा है कि एक स्टेटमेंट दे दिया है और उसके स्टेटमेंट के माध्यम से आपको एक क्वेश्चन पूछा है और बोल रहा है कि इस क्वेश्चन का जवाब देने के लिए हमें कौन से दो स्टेटमेंट का ज़रूरत पड़ेगा, कौन से दो कथन का ज़रूरत पड़ेगा। क्या बोल रहा है कि यदि एक्स ने इतिहास, भाषा और विज्ञान में औसतन 50 अंक प्राप्त किए हैं, मतलब कि हिस्ट्री है, कोई लैंग्वेज पेपर है और साइंस मिला के उसने कितने औसतन अंक प्राप्त किए हैं, 50। तो 50 अंक जो आया है वो तीन को सब्जेक्ट का मिला के आया है, मतलब उन तीनों सब्जेक्ट का जोड़ जो होगा उसका डेढ़ सौ मार्क्स का होगा, नहीं। उसके बाद पहला स्टेटमेंट आपको क्या बोला है कि उसका इतिहास और भाषा में औसतन अंक कितना है, 25 है। मतलब हिस्ट्री और लैंग्वेज का पेपर मिला के उसका औसत 25 आ रहा है, इसका मतलब दोनों का जोड़ जो है वो 50 है। आपको पूछा है कि विज्ञान में कितने अंक है, तो हिस्ट्री और इसमें मिला के आपका अगर 50 अंक है तो आप बता दोगे कि साइंस में जो है 150 माइनस 50 मतलब 100 अंक है। मतलब कि स्टेटमेंट वन के ही माध्यम से आप उस सवाल का जवाब दे सकते हो, नहीं। और तो इस, इसमें आप देख लो कथन एक और कथन दो दोनों ही ऊपर के प्रश्न का उत्तर में सक्षम है, नहीं। अगर सिर्फ़ आपको बोल दे स्टेटमेंट टू में देखिए उस भाषा में तीस अंक प्राप्त हुए हैं, अगर उसको बता भी दे कि लैंग्वेज में सिर्फ़ तीस अंक प्राप्त हुए हैं तो भी वो साइंस का जवाब नहीं दे पाएगा। बात समझ में आ रहा है? तो इसमें आपको इसका आंसर कितने दे रहे हैं बच्चे लोग? सिर्फ़ स्टेटमेंट वन से ही तो पता चल जा रहा है ना। आप देखो कथन एक अकेला ही ऊपर के प्रश्न का देने के लिए सक्षम है, परंतु सिर्फ़ केवल दो अगर हम देखें कि भैया लैंग्वेज पेपर में उसको अगर तीस नंबर आ भी गया है तो उस सिर्फ़ तीस नंबर से अब उसका कुछ नहीं होने जा रहा है कि नहीं, वहाँ से उसको पता नहीं चल पाएगा कि साइंस में उसका कितना नंबर आया है। नेक्स्ट, अब आप देखो अंगूर आपका बंच कहलाता है, उसी तरह से भेड़ों का झुंड जो होता है उसको क्या कहते हैं? ये तो बहुत ही सिंपल सवाल है, इस सवाल का जवाब देना है आपको, है ना। देखिए इस चीज को, सिंपल सा जवाब है इसका फ्लॉक। बच्चे बहुत लेट कर रहे हैं आप लोग जवाब देने में। इस सवाल को देखिए, अब देखिए यहाँ पे तर्क है और, और अवधारणा भी है। अब तर्क में जब आप जाओगे तो तर्क में आपको स्टेटमेंट दिया हुआ है और तर्क का स्टेटमेंट क्या है कि आज रविवार है। अगर आज रविवार है तो इससे हमें क्या पता चलता है कि अगर आज रविवार है तो उसके बाद आपको बोला है कि अवधारणा या अजम्पशन या आर्गुमेंट आपका क्या क्या आ सकता है, या अजम्पशन आपका देखिए क्या क्या आएगा। अगर आज रविवार है, अगर टुडे इज़ संडे तो कल क्या होगा, टुमारो इज़ मंडे. ये तो सही है, सही है नहीं। लेकिन अगर मैं ये बोल दूँ कि आज हमारा संडे है और इसलिए मेरा हॉलिडे है, तो ये जरूरी नहीं है। कुछ लोगों का हो सकता है कि हॉलिडे हो नहीं, और कुछ लोग हो सकता है कि संडे में ही वीकेंड्स पे काम करते हो, तो ये अवधारणा बिल्कुल ही गलत हो जाएगा। तो इसका आंसर कितने दे रहे हैं बच्चे लोग? पंकज जी बोल रहे हैं सर सी होना चाहिए जवाब। अच्छा, क्वेश्चन नंबर सेवनटीन का जवाब ए है ना? देखो केवल अनुमान एक तर्क संगत है। चलिए नेक्स्ट सवाल देखिए, इस सवाल को, क्वेश्चन नंबर अठारह। ये बहुत ही सिंपल सवाल है, इसको बताना है कि खाली स्थान में क्या आने वाला है। देखिए जरा, अब आप देखो जरा ध्यान से, इसका जवाब दीजिए बच्चे लोग। सत्रह का वो तो हो गया प्रभात जी, वो खत्म हो गया। कुमार सोनू जी बोल रहे हैं सर ऑप्शन ए होगा इसका, अठारह का ए बोल रहे हैं। अच्छा, अब आप देखो ना, ये सिंपल सा किसका जा रहा है, देखो ध्यान से, यहाँ से अगर आप इसको रिलेट करने का कोशिश करोगे तो ये कैसे बन रहा है, इसका ऑपोजिट बन रहा है, यहाँ भी इसका देखो ये इसका ऑपोजिट है, ये इसका ऑपोजिट है। तो अगर आप यहाँ पे देखने के लिए जाओगे तो ये क्या हो जाएगा, सिंपल एक लाइन बन जाएगा, नहीं? और ये सिंपल लाइन कहाँ पे है, तीनों ऑप्शन में है, इसमें भी है, इसमें भी है और इसमें भी है। अब आप देखो यहाँ पे क्या किया है, इस यहाँ से आपका जब ये फिगर आया है तो क्या किया है, ये थोड़ा ऊपर उठ के है तो उसको नीचे करके उल्टा कर दिया है। अगर आप इसको नीचे करके उल्टा करोगे तो ये क्या होगा, इसमें सटा हुआ होना चाहिए। तो फिगर ए इसका सही है, और फिगर ए कहाँ है, सी ऑप्शन। ठीक है, आ जाओ इसमें क्वेश्चन नंबर उन्नीस में। क्वेश्चन नंबर उन्नीस को ध्यान से देखिए। क्वेश्चन नंबर उन्नीस को जब आप देखोगे तो बोल रहा है कि संबंध दर्शाना है। सिलॉक्स में जैसे मैंने आपको सर्कल्स बना के दिखा रहा था ना, वैसे ही संबंध बनाने के लिए आपको बता रहा है यहाँ पे कि संबंध को आप कैसे बनाओगे। आप देखोगे यहाँ पे बोल रहा है कि महाभा-, भारत है, महाराष्ट्र है और केरल है। तो आप देखो इसको संबंध में आप दर्शाना चाहोगे आरेख में तो आप कैसे दर्शाओगे, इसको दर्शाने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, देखोगे कि सर भारत तो सबसे बड़का चीज है और उसके अंदर में महाराष्ट्र है और उसके अंदर में क्या है, केरल है, और दोनों आपस में अलग-अलग राज्य है। तो ऐसा कौन सा है, सिर्फ ऑप्शन ए है। वेरी गुड, जो लोग बच्चे प्रभात जी बोल रहे हैं ए होगा, वेरी गुड। सोनू जी बोल रहे हैं ए होगा, वेरी गुड वेरी गुड। चलिए नेक्स्ट देखिए आप, अब आप इस फिगर को देखो, क्वेश्चन नंबर बीस। जब आप क्वेश्चन नंबर बीस में देखोगे, पहले मैं आपका जवाब ले लूं एक बार, कुछ सेकंड्स के लिए मैं रुक के आपका जवाब ले लेता हूं क्वेश्चन नंबर बीस में।
अब आप देखो ध्यान से, चलिए बच्चे जवाब देना है, मैं सॉल्यूशन दे रहा हूं आपको, इतना टाइम काफी था आपका जवाब देने के लिए। देखिए ध्यान से, ये जो तीसरा फिगर बन रहा है, इन दोनों फिगर में आप देखो क्या समानता है। इन दोनों फिगर के माध्यम से तीसरा फिगर बन रहा है, तो कैसे बन रहा है? अब आप देखो ये फिगर, तीसरा फिगर आया है जिस जो कि ना फिगर वन में है ना फिगर टू में है। अब ये फिगर को आप देखो, ये एक ऐसा फिगर है जो कि ना फिगर वन में है ना फिगर टू में है। तो वैसे ही आपका जो तीसरा फिगर आएगा वो देखो आप, ना ही इसमें होना चाहिए ना ही इसमें होना चाहिए, नहीं ना ही फिगर वन में हो ना ही फिगर टू में हो। तो फिगर वन में तो ये चीजें आ रही है ना, तो ये भी नहीं हो जाएगा। अब आप देखो इसका आंसर क्या हो रहा है, बच्चे लोग जवाब दे रहे हैं, जल्दी से जवाब दीजिए फिगर ट्वेंटी का, जल्दी से जवाब देना है, मैं वेट कर रहा हूं आपके जवाब का। चलिए आपको करना क्या है, इसमें कॉमन कौन सा नहीं है भैया? देखिए ये वाला एरो वाला चित्र जो है आपका इसमें भी है, ये वाला एरो वाला चित्र वर्टिकल और हॉरिजॉन्टल इसमें भी है, हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल चित्र यहाँ भी है। सिर्फ फिगर सी ही ऐसा है जो कि आपका ना फिगर वन में है ना ही फिगर टू में है। और ये फिगर सी कहाँ पे है? आपका ऑप्शन ए में है। ठीक है, वेरी गुड। जो बच्चे लोग ए दे रहे हैं बहुत सही जवाब दे रहे हैं। चलिए नेक्स्ट, इसमें आप देखिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन। अब ये अंग्रेजी शब्द का इस्तेमाल करके आपको क्या करना है, बताना है कि यहाँ पे क्या होने जा रहा है। अब ध्यान से देखिए, बोल रहा है कि एम ए उसके बाद डैश टी का गायब अक्षर है, तो उस जो गायब अक्षर है ना वहां पे आपको कौन सा ऐसा अल्फाबेट हमको बैठाना पड़ेगा ताकि क्या हो जाए, आपका एक तर्क संगत वर्ड बन जाए। तर्क संगत वर्ड बनाने के लिए अगर आप सी बैठाओगे तो एम ए सी टी उसका कोई मतलब नहीं होता है, एम ए ओ टी वो भी कोई मतलब नहीं बनेगा, और फिर पी देखोगे तो एम ए पी टी कोई मतलब नहीं बनेगा। लेकिन जैसे ही आप आर बैठाओगे तो मार्ट हो जाएगा। जैसे कि एग्जांपल देखिए वी मार्ट, वी मार्ट जाते हो ना आप शॉपिंग करने के लिए, है कि नहीं, तो वही यहाँ पे है। तो ये क्या हो जाएगा, ऑप्शन ए। वेरी गुड। चलिए ये हमारा अंतिम सवाल है और इस अंतिम सवाल का जवाब मैं चाहूंगा कि लोग बड़े अच्छे से दें, आपको गलत नहीं करना है यहाँ पे। आज बच्चों का उत्साह थोड़ा कम लग रहा है, ऐसा क्या हो गया, थोड़ा उत्साह कम लग रहा है आप लोगों का, जवाब दीजिए यहाँ पे, कम ऑन।
वैलेंटाइन डे में सब मना रहे हैं क्या? देखिए, निम्नलिखित क्रम में प्रश्न चिन्ह द्वारा दर्शाए गए अनुसार, अब देखिए आपको ये सीरीज़ का सवाल है और इस सीरीज़ के सवाल में आपको बताना है कि अगला क्या होने वाला है। जल्दी से इस सवाल का जवाब दीजिए। अब देखिए ये क्या बोल रहा है, एन है, फिर एल है, फिर जे है, फिर एच है, तो अगला क्या? नहीं, अगर आपको ऐसे समझ में ना आए तो बोल रहे हैं, आ, लोग बोल रहे हैं, कुशाल गुप्ता जी बोल रहे हैं सर एफ होगा, प्रभात यादव जी बोल रहे हैं ए होगा, वेरी गुड। एन का अगर आप स्थानीय मान देखो तो चौदह है और इसका बारह है, इसका दस है, इसका आठ है, तो अगला छह किसका होता है? एफ का होता है, तो आंसर ए हो जाएगा। वेरी गुड, अरविंद जी बोल रहे हैं ए होगा। समझ में आ रही है चीजें? चलिए, तो आज हमारा जो भी शिफ्ट में था ये सारे क्वेश्चंस को हमने देख लिया, ठीक है। अब जो मैं नेक्स्ट सेशन लेके आऊँगा साढ़े आठ बजे, वो फिर एक नया शिफ्ट का होगा। और जो लोग यहाँ पे जवाब नहीं दे रहे हैं और बच्चे आप लोग ना शेयर नहीं कर रहे हो चीजों को, ठीक है, और देख रहा हूं मैं, अगर आपको पसंद आ रहा है तो लाइक भी करो ताकि हमें एक मोटिवेशन मिले आपके लिए चीजों को लाने का, ठीक है। तो कुछ चीजें आज मैं देखा कि बच्चे आज बड़ा सुस्त लग रहे थे, पता नहीं किसी नए दुनिया में खोए हुए हैं। कोई बात नहीं, मैं नेक्स्ट क्लास में फिर से एक नया शिफ्ट का क्वेश्चन लेके आऊँगा आपके लिए। तब तक मिलते हैं फिर नेक्स्ट क्लास में। जय हिंद, बाय।